हरियाना में विधानसबाद चुनाव से पहले एडी एक्शन मोड में नजर आ रही है कई दिन पहले रावदान सिंग पर छापे मारी है वो की गई तो अब सोनिपत से कॉंग्रेसी विधायक सुरेंदर पवार को हिरासत में हो ले लिया गया है यह बताया जा रहा है कि कल जब वो एडी के दफ्तर में पेशी के लिए गए थे और उनको बाद उसे कोट में जाना था तो वहीं से एडी के अधिकारियों ने सुरेंदर पवार को है वो गिरफ्तार किया और उसको पहले देरात इसी का आवास पर है जो सेक्टर 15 मिस्तीत है सुरेंदर पवार का उसे यहा पूरा मामला है क्योंकि दिलबाग सिंग जो की पूरा विधायक है इंडिया नेशनल लोगदल के वो अवेद खनन से जुड़े थे और उनके पार्टनर है वो सुरेंदर पवार है और उसी को देखते हुए एडी ने एक मुकतमा है वो दर्ज किया था जिसके बाद इडी पूरे मामले की जाच है वो कर रही है काफी लंबे समय से शिकंजा कसने की तियारी है वो सुरेंदर पवार पर है वो की जा रही थी लेकिन कुछ क्लिव है वो एडी के अधिकारियों को नहीं मिल रहे थे जब पिछले दिनों सुरेंदर पवार और दिलबाग सिंग के आव से कुछ जरूरी कागजात है वो अपने साथ ले गएते जिसका अध्यान करने के बाद एडी के अधीकारियों को कुछ एहम सबूत है वो इस पूरे मामले में सुरिंदर पवार के खिलाफ लगे हैं जिसके बाद उनकी गरफतारी है वो यहां से हुई है और अब आप यहां पर अनुमन यहां पर जो कार्यकरताओ का एक हजूम है वो देखने को मिलता था क्योंकि कार्यकरताओ यहां पर उनसे मुलाकात करने आते थे लेकिन आज उनकी ग्रफतारी के बाद यहाँ पर सनाटा पसरा है और इसी आवास पर पिछली बार जब एडी के अधिकारियों ने चापे मारी की थी तो कोई दिन यहाँ पर सगंता से तलाशी है वो की गई थी लेकिन अब एडी ने सुरेंदर पवार को ग्रफतार है वो कर है और यहाँ पर सुरेंदर पवार को अंबाला ओफिस है वो लेकर जाया जा रहा है और जहां पर एडी के अधिकारी उनसे पुस्ताच है वो करेंगे सोनीपस से पंजाब के सदी के लिए संदी मलिक हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद